Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Winners, YouTube channel को ना लोग मोनेटाइज करना चाहते हैं। लोग चाहते हैं कि YouTube पर views आए, लोग चाहते हैं बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर्स आए, उनकी वीडियोस इंडिया में ही नहीं इंडिया के बाहर भी बहुत सारी कंट्री में वायरल हो जाए। ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, जापान, यूएस, यूके, हर जगह पर उनकी वीडियो दिखे। लेकिन सबसे पहला जो YouTube खुद रेकमेंड करता है स्टेप, वो आज तक बहुत कम यूट्यूबर फॉलो करते हैं और शायद यही रीजन है कि YouTube पर ग्रो नहीं कर पाते। और वो रीजन क्या है? हर कोई YouTube मोनेटाइजेशन के पीछे भाग रहा है, लेकिन सबसे पहले YouTube को ऑप्टिमाइज कैसे करना है, YouTube ऑप्टिमाइजेशन किसको बोलते हैं? YouTube भी दोस्तों एक सर्च इंजन एल्गोरिथम है। दोस्तों जैसे गूगल वर्ल्ड का नंबर वन सर्च इंजन है, वैसे ही YouTube वर्ल्ड का सेकंड सर्च इंजन है। दोनों में फर्क क्या है? YouTube पर सिर्फ वही कंटेंट सर्च किया जाता है जिसकी प्रॉपर वीडियोस लोगों को मिल जाए। तो अगर YouTube सर्च इंजन है तो आपको नहीं लगता कि YouTube चैनल को भी हमें सर्च इंजन ऑप्टिमाइज बनाना चाहिए? इस कंसेप्ट को हम लोग वीडियो एसईओ भी बोल सकते हैं, YouTube एसईओ भी बोल सकते हैं। लेकिन YouTube एसईओ मतलब आपका जो चैनल है, जो चैनल आपने बनाया है, उसका जो नाम रखा है, उसके आप लोगों ने जो टैग सेट किए हैं वो कहां है, वो क्या बता रहे हैं आपके चैनल के बारे में, इसको बहुत कम लोग जानते हैं। तो चलिए आज इस वीडियो में ना आप लोगों को YouTube चैनल का पहला ऐसा स्टेप सिखाता हूं कि YouTube चैनल का एसईओ कैसे किया जाता है, YouTube को कैसे पता लगा। YouTube एक सर्च एल्गोरिथम पे काम करता है, एक सर्च इंजन है, वीडियो बेस्ड सर्च इंजन है। उसको क्या पता कि एक नया चैनल बना है, वो नया चैनल किस टाइप की वीडियो क्रिएट करेगा, उस चैनल ने कौन से कीवर्ड्स को सेट किया है, लोकेशन क्या है, उसका टैगिंग क्या है, वो इंग्लिश में बोलेगा, हिंदी में बोलेगा, मराठी में बोलेगा, गुजराती में बोलेगा, बंगाली में बोलेगा, तमिल में बोलेगा, तेलुगु में बोलेगा। तो ये बताना भी तो पड़ेगा ना YouTube को। यही सारे टिप जो हैं वो YouTube का चैनल ऑप्टिमाइज करने में बहुत ज्यादा काम आते हैं। और आपको एक सबसे बड़ा टिप बताऊं, आज से लगभग आठ साल पहले गूगल ने एक कोर्स बनाया था, गूगल अनलॉक्ड। उस कोर्स में जितने भी लोगों ने गूगल और YouTube पर कैसे वीडियो रेकमेंड की जाएंगी उसके बारे में जो कंटेंट आए थे ना, वहां पर ना तीन चीजों को सबसे ज्यादा फोकस किया गया था। पहला था विजिबिलिटी। विजिबिलिटी मतलब आपने अगर अपना YouTube चैनल बनाया है तो सबसे पहले उसको विजिबल तो बनाओ। इसी को YouTube चैनल का सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन बोलते हैं।
दूसरा, टारगेट ऑडियंस। जब आप अपने चैनल की विजिबिलिटी करोगे और उस पर वीडियोस अपलोड करोगे तो डेफिनेटली जो टारगेट ऑडियंस है आपकी, जो आपकी फूड की वीडियो देखना चाहती है, मोबाइल की वीडियो देखना चाहती है, टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में जानना चाहती है, यूट्यूब के बारे में जानना चाहती है, स्टॉक मार्केट के बारे में जानना चाहती है, क्रिप्टो मार्केट के बारे में जानना चाहती है, वो आप तक पहुंचेंगे। और दूसरा, जब आपने चैनल को विजिबल बना लिया, ऑडियंस सेट हो गई, डेफिनेटली आपका चैनल तब ग्रोथ पकड़ेगा स्टेप बाय स्टेप। तो इसके लिए YouTube चैनल को ऑप्टिमाइज करना जरूरी है। आज सीखते हैं प्रॉपर कि YouTube चैनल को कैसे पहले ऑप्टिमाइज किया जाता है, मोनेटाइज तो उसके बाद की बात है। तो विनर्स, सबसे पहले जानिए कि YouTube चैनल को ऑप्टिमाइज कैसे किया जाता है। ऑप्टिमाइज करने के लिए मैं आप लोगों को अपना क्रिप्टो मार्क का YouTube चैनल दिखा रहा हूं, जिसमें लास्ट सेवन मंथ के अंदर चालीस हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स आ चुके हैं। दोस्तों, ऑप्टिमाइजेशन के पहला स्टेप होता है आपको YouTube चैनल के कस्टमाइजेशन सेक्शन में जाना है। जब आप YouTube चैनल के कस्टमाइजेशन सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो ऑप्टिमाइजेशन का पहला स्टेप सीखिए। आपको बेसिक इन्फो में जाना है। बेसिक इन्फो में आपको सबसे पहले अपने YouTube चैनल के बारे में लिखना है, मतलब आपका YouTube चैनल किस पर्टिकुलर निश के ऊपर है। जैसे कि ये मेरा प्रॉपर क्रिप्टो करेंसी, एनएफटी और मेटावर्स के ऊपर चैनल है। तो देखिए मैंने कैसे लिखा हुआ है, welcome to the world of crypto currency, NFT and metaverse, three D virtual world crypto mark. उसके बाद मैंने अपने चैनल की जो डिस्क्रिप्शन डाली है, इस डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने चार पांच चीजों का ध्यान बहुत अच्छे तरीके से रखा है। अब वो सुनिए क्या है। पहला, मेरा खुद का नाम rajeev anand. दूसरा, यूट्यूब चैनल। तीसरा, कुछ ऐसे वर्ड मैंने लिखे हैं जो कि बहुत ज्यादा चलते हैं यूट्यूब पर, जैसे पॉपुलर, लीडिंग, चैनल्स, और उसके बाद टेक्नोलॉजी से related blockchain technology, NFT most trending term है, क्रिप्टो करेंसीज बहुत जबरदस्त टर्म है, NFT creator, explorer, trainer, metaverse enthusiast बहुत बड़ा नाम है, थ्री डी वर्चुअल वर्ल्ड, उसके बाद गेमिंग वर्ल्ड। मतलब आपकी जो निश है, आप सबसे पहले अपने निश के ऊपर एक प्रॉपर डिस्क्रिप्शन बनाइए और उसे अपने YouTube चैनल की डिस्क्रिप्शन में जरूर लिखिए। मतलब ये डिस्क्रिप्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है हर YouTube चैनल के लिए, ऑप्टिमाइजेशन का सबसे पहला स्टेप। अब देखिए यहां पर दूसरा स्टेप क्या है। आप लोगों ने जो डिस्क्रिप्शन लिखी, नीचे आप देख रहे होंगे कि मैंने अपने चैनल को ट्रांसलेट कर रखा है हिंदी लैंग्वेज के अंदर। तो ये ट्रांसलेशन जो है वो YouTube चैनल की विजिबिलिटी अलग-अलग लैंग्वेजेस में बना देती है। जैसे बाय डिफॉल्ट आप लोगों का जो चैनल होता है उसकी डिस्क्रिप्शन इंग्लिश लैंग्वेज में है। अब देखिए मैं यहां पर इसकी विजिबिलिटी का एक दूसरा स्टेप दिखाता हूं आपको। ये मैंने यहां से कॉपी किया और गूगल ट्रांसलेट को मैं यूज करता हूं। गूगल ट्रांसलेट में मैं गया और ये इंग्लिश है तो यहां से मैंने इंग्लिश सेलेक्ट किया और यहां पर पेस्ट कर दिया।
हिंदी में मैंने ऑलरेडी ट्रांसलेट कर रखा है, तो मैं एक और ऐसी लैंग्वेज यूज करता हूं जो हमारे इंडिया में चलती है और पॉपुलर लैंग्वेज है, जैसे तमिल, तेलुगु, ये आप जानते हैं बहुत पॉपुलर लैंग्वेज है। तो तमिल में मैं सबसे पहले सर्च कर लेता हूं और ये देखिए अब जो ये मेरे YouTube चैनल की डिस्क्रिप्शन है ये तमिल में आ गई। अब मैंने क्या करना है, इसकी पूरी की पूरी डिस्क्रिप्शन जो तमिल लैंग्वेज की है इसको मैं यहां से कॉपी कर लेता हूं। ये देखिए मैंने ये कॉपी कर ली सिंपली। अब मैंने अपने पूरे YouTube चैनल की डिस्क्रिप्शन को तमिल में कन्वर्ट कर लिया और यहां पर आकर ऐड लैंग्वेज ऑप्शन में सेलेक्ट में तमिल को सेलेक्ट किया और यहां डिस्क्रिप्शन में तमिल लैंग्वेज को भी इंसर्ट कर दिया। अब यहां पर मुझे सबसे पहले एंटर जो चैनल नेम है क्रिप्टो मार्ग भी लिखना है तमिल में, तो जो क्रिप्टो मार्ग है मैं सबसे पहले ये देख लेता हूं तमिल में क्या लिखा हुआ है। ये क्रिप्टो मार्ग लिखा हुआ है तो इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूं और यहां पर आकर मैं पेस्ट कर देता हूं। अब मैंने कर दिया डन। अब यहां देखिए आप, मेरा जो चैनल है उसके अंदर ट्रांसलेशन दो लैंग्वेज में हो गई, तमिल में भी हिंदी में भी। ये करने के बाद सिंपली आपको पब्लिश करना है। दोस्तों चैनल के डिस्क्रिप्शन के अंदर जितने अच्छे कीवर्ड्स डालोगे और डिस्क्रिप्शन को जितना स्मूथली रन करोगे उतना ही बहुत बेस्ट होगा आपके YouTube चैनल के लिए। अब यहां पर मैं आपको एक और चीज दिखाने वाला हूं जो आप ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा कि ओवरऑल view चैनल जब करते हैं तो YouTube चैनल की जो विजिबिलिटी है अब वो सिर्फ एक लैंग्वेज से नहीं कि सिर्फ इंग्लिश, ये हिंदी में भी ट्रांसलेट हो रहा है, तमिल में भी हो रहा है। यहां पर आप लोग मल्टीपल लैंग्वेज के फीचर भी यूज कर सकते हो। हमारे इंडिया के अंदर तमिल, तेलुगु, हिंदी, पंजाबी और मलयालम, ये टॉप फाइव लैंग्वेजेस हैं जो सबसे ज्यादा सर्च की जाती हैं, जिनके ऊपर सबसे ज्यादा आपको कंटेंट मिलते हैं। तो यहां पर मलयालम भी है, यहां पर मैंने मलयालम को सेट किया और अपना डेफिनेटली यहां से मलयालम लैंग्वेज में जो भी मेरे चैनल की डिस्क्रिप्शन निकल कर आई उसको मैंने यहां से कॉपी कर लेता हूं। ये देखिए यहां से मैंने कॉपी की, दोबारा से मैं गया ऐड लैंग्वेज में और यहां पर मलयालम सेलेक्ट करता हूं मैं, यहां पर आ गई मलयालम और यहां पर मैंने सेलेक्ट कर दिया। मराठी भी दोस्तों एक पॉपुलर लैंग्वेज है, ध्यान रखिएगा, मैं मराठी भूल गया, मराठी भी एक बहुत पॉपुलर लैंग्वेज है। इसमें मैंने अभी पहली लाइन जो है वो कॉपी नहीं की थी, एंटर चैनल नाम डाल देता हूं, ठीक है। तो ये क्रिप्टो मार्क जो है ये मैंने मलयालम में यहां से कॉपी किया और चैनल का नेम यहां पेस्ट कर दिया, डन कर दिया। अब यहां पर अभी फर्स्ट लाइन जो थी ये वाली, ये मैं नहीं कर पाया था, तो ये भी आपके सामने कॉपी कर लेता हूं। आपको एक एक लाइन को कॉपी करना है माय फ्रेंड्स, ये मैं आपको इसलिए गलती करके दिखा रहा हूं ताकि आप लोगों को प्रॉपर क्लियर हो। ये देखिए गलती से लोग इंग्लिश ना लिख दें तो इसको आप प्रॉपर ट्रांसलेट कर लीजिएगा उस लैंग्वेज में जिसकी आप विजिबिलिटी बढ़ाना चाहते हैं।
तो ये यहां पर आकर पेस्ट करेंगे और ये डन करेंगे, पब्लिश। तो ऐसे आप अपने YouTube चैनल की विजिबिलिटी को बढ़ा पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, YouTube चैनल की विजिबिलिटी को बढ़ाने के लिए बहुत ज्यादा काम आती है। दूसरा बात करते हैं, YouTube चैनल में आप लोगों को अपने टॉप के 5 यूआरएल को जरूर इंसर्ट करना है। ये YouTube ने खुद आपको बोल रखा है। वैसे आप लोग 10 कर सकते हो, लेकिन पहले 5 जो है वो आपके YouTube चैनल पर दिखाई भी देते हैं। वो कहां दिखाई देते हैं आप ये भी देखने की कोशिश कीजिए। जैसे मैंने view चैनल पर क्लिक किया तो यहां पर ये देखिए टॉप के 5 लिंक, ये ऑप्टिमाइजेशन का दूसरा सबसे बड़ा स्टेप है। तो आप लोगों को पहले 5 लिंक, कोई भी आपका कोई दूसरा YouTube चैनल है, आपकी कोई वेबसाइट या ब्लॉग है, आपका फेसबुक प्रोफाइल है, इंस्टाग्राम प्रोफाइल है, ट्विटर प्रोफाइल है, इन सारे लिंक को जरूर ऐड कीजिए। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्टिमाइजेशन का टिप आज जरूर जानिए, वो है आपकी ईमेल आईडी। और कोशिश करिए जिस ईमेल आईडी से YouTube चैनल बना रखा है वही ईमेल आईडी आपके कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन में होनी चाहिए। बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, जीमेल की आईडी से YouTube बनाते हैं और अपने पर्सनल ब्लॉग की ईमेल आईडी यहां पे कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन में डाल देते हैं। दोस्तों प्लीज ऐसा मत कीजिएगा, ऑप्टिमाइजेशन का ये स्टेप गलत हो जाएगा। ये 3 स्टेप प्रॉपर फॉलो कीजिए। उसके बाद आइए ब्रांडिंग सेक्शन में। जब आप ब्रांडिंग सेक्शन में आएंगे तो YouTube का प्रोफाइल आर्ट जो YouTube की रिक्वायरमेंट है उसी अकॉर्डिंग 98 बाय 98 पिक्सल की बोलता है और 4 एमबी से कम साइज होना चाहिए, प्रॉपर उसी साइज की फोटो बनाओ। YouTube का बैनर इमेज प्रॉपर 2048 मल्टीप्लाई बाय 1152 पिक्सल की फोटो और साइज 6 एमबी से कम हो। और इसके बाद वीडियो वाटरमार्क, कोई और फोटो नहीं मिल रही तो आप अपने YouTube प्रोफाइल पिक को वीडियो का वाटरमार्क भी बना सकते हैं। और एक चीज ध्यान रखिए, बहुत सारे लोग एंड ऑफ द वीडियो में दिखते हैं, कस्टम लगाते हैं, लेकिन एंटायर वीडियो सबसे बेस्ट होता है ऑप्टिमाइजेशन के लिए। अब आता है लेआउट सेक्शन। लेआउट को ऑप्टिमाइजेशन करने के लिए 2 वीडियो होना बहुत जरूरी है। एक वीडियो जो आपके चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा उनको चैनल ट्रेलर के रूप में दिखती है, और दूसरा फीचरिंग वीडियो, बाय चांस अगर कोई आपका चैनल छोड़ के जा रहा है तो उसे आपके चैनल की फीचर वीडियो दिखाई दे ताकि वो मजबूर हो दोबारा से सब्सक्राइब करने के लिए। दोस्तों ये ऑप्टिमाइजेशन के ऐसे स्टेप हैं, इनको बहुत सारे यूट्यूबर बहुत लाइटली ले लेते हैं कि इनसे कुछ नहीं होने वाला, इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन YouTube चैनल को चलाने के लिए ऑप्टिमाइजेशन बहुत बड़ा स्टेप होता है। तो मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग भी प्रॉपर यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो इन स्टेप को प्रॉपर फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching this video and please do subscribe Rajeev Anand official YouTube channel. Thank you so much.